Hello dear students, N Avasthi video solution series में आज हम चैप्टर वन को कंप्लीट कर लेंगे बाय डिस्कसिंग लेवल थ्री के question number one thirty one to one forty four. Let's start from question one thirty one. अपने को यहाँ पे बोला गया है one gram magnesium is burned with zero point five six gram O two in a closed vessel, which reactant is left in excess and how much. तो हमारे पास मैग्नीशियम की रिएक्शन करा दी अपन ने ओ टू के साथ में, तो मैग्नीशियम ऑक्साइड अपने पास मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अपन देखें तो ये रिएक्शन बैलेंस्ड हो गई। अब यानी हमारे पास मैग्नीशियम का यदि अपन वन मोल लेते हैं तो वन मोल के रेस्पेक्ट में अपने को हाफ मोल ओ टू का रिक्वायर्ड होगा, यानी अपने पास 24 ग्राम यदि मैग्नीशियम की रिएक्शन होगी तो यहाँ पर हमारे पास कितना मिल जाएगा, यहाँ पर 16 ग्राम ऑक्सीजन अपने पास रिक्वायर्ड होगी। तो इसी बेसिस पे अपन देखें कि हमारे पास 16 gram oxygen require when 24 gram magnesium is burned. ठीक है, तो हमारे पास 1 ग्राम ऑक्सीजन के केस में देखें तो ये हो जाएगा 24 बाई सिक्सटीन, और यदि अपन 0.56 ग्राम O2 ले लें यहाँ पर तो हमारे पास कितने ग्राम मैग्नीशियम बर्न होगा, 24 by sixteen into zero point five six which is equal to zero point eight gram magnesium. तो हमारे पास कंप्लीट 0.56 ग्राम O2 के साथ रिएक्शन कराने के लिए अपने को केवल 0.84 ग्राम मैग्नीशियम ही रिक्वायर्ड होगा। तो हमारे पास एक्सेस में मैग्नीशियम ही अवेलेबल है, तो रिमेनिंग मैग्नीशियम कितना हो जाएगा, रिमेनिंग मैग्नीशियम हमारे पास हो जाएगा वन में से आप माइनस कर देंगे 0.84 को, तो यहाँ पर हमारे पास 0.16 ग्राम मैग्नीशियम लेफ्ट रह जाएगा। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है 132। 132 में बोला गया role of hydrogen peroxide in the above reaction is respectively. तो फर्स्ट रिएक्शन हमारे पास देखिए, यहाँ पर H two O two plus O three convert हो रहा है H two O plus O two में, that means यहाँ पर जो ओजोन है वो ओ टू में कन्वर्ट हो रहा है। तो ये जो प्रोसेस हो रहा है इसमें क्या हो रहा है, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, और वो कौन करा रहा है, एच टू ओ टू करा रहा है। रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन का मतलब क्या होता है, रिडक्शन होता है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या प्रोसेस हो रहा है, रिडक्शन। रिडक्शन कराने के लिए कौन सा एक्ट करेगा ये, as a oxidising agent. Sorry, यहाँ पर हमारे पास ऑक्सीडेशन स्टेट अपन देखेंगे तो यहाँ पर माइनस वन ऑक्सीडेशन स्टेट और यहाँ पर इसकी क्या हो रही है, minus two. That means oxidation state में डिडक्शन हो रहा है, यानी इटसेल्फ रिड्यूस हो रहा है, ये इटसेल्फ रिड्यूस होगा। और यहाँ पर इस इटसेल्फ रिड्यूस कौन से होते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के लिए आप बोलें तो दूसरे कंपाउंड को ये ऑक्सीडाइज कर देते हैं और इटसेल्फ रिड्यूस होते हैं।
इसी तरह से सेकंड ऑप्शन में देखें तो हमारे पास एच टू ओ टू जो है वो ओ टू में कन्वर्ट हो रहा है, यानी माइनस वन से ये जीरो में जा रहा है, यानी ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो इटसेल्फ ऑक्सीडाइज हो रहा है। दैट मीन्स यहाँ पर ये किसकी तरह एक्ट करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह एक्ट करेगा, इटसेल्फ ऑक्सीडाइज। तो हमारे पास ऑप्शन सी की फर्स्ट रिएक्शन में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह और हमारे पास सेकंड ऑप्शन में रिड्यूसिंग एजेंट की तरह एक्ट कर रहा है। नेक्स्ट है 133, if Avogadro number N A is changes from 6.02 ten to the power 23 to ten to the power 22 यहाँ पर रखा है तो क्या चेंज होगा। तो अपन बोलें कि यदि 1 मोल कार्बन का मास जो होता है वो होता है 12 ग्राम, यानी mass of 1 mole carbon, यानी हमारे पास mass of N A which is equal to 6.022 into ten to the power 23 carbon atoms का जो मास होगा वो कितना दिया हुआ है, 12 ग्राम दिया गया। तो अपन यदि बोले मास ऑफ 1 कार्बन एटम जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, 12 बाई 6.022 into ten to the power 23। अब अपन ने बोल दिया यहाँ पर ये नंबर 6.022, तो हमारे पास मास ऑफ 6.022 into ten to the power 20 carbon atoms का मास कितना होगा, तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगी 6.022 into ten to the power 23, multiply कर देंगे आप इससे, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी 12 into ten to the power minus three gram. ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पर आप देखें तो 1 मोल में एन ए एटम्स थे तब हमारे पास मास कितना था, 12 ग्राम था। बट यदि अपन ने 1 मोल में नंबर ऑफ स्पीसीज की value ten to the power 20 कर दी तो हमारे पास मास कितना हो गया, 12 into ten to the power minus three gram, यानी अपना मास चेंज हो गया। तो ऑप्शन ई कि हमारे पास mass of 1 mole of carbon atom change हो जाएगा यदि आप आवोगाड्रो नंबर को चेंज करते हैं तो। ठीक है, नेक्स्ट है 134, what is the mass of the precipitate formed when 50 ml of 16.9% solution of AgNO3 is mixed with 50 ml of 5.8% NaCl solution। तो टोटल सॉल्यूशन वॉल्यूम हमारे पास कितना दिया हुआ है, 100 ml दिया हुआ है। ठीक है, और यहाँ पर सॉल्यूशन फेज में ही अपने पास 16.9% जो दिया गया है ये वेट बाई वॉल्यूम है। वेट बाई वॉल्यूम से क्या मतलब है कि 100 ml solution contains 16.9 gram AgNO3।
ये अपने पास ये परसेंटेज दिया हुआ है और अपने पास बट यहाँ पर वॉल्यूम अपन कितना ले रहे हैं, केवल 50 एम एल ले रहे हैं। तो 1 एम एल में, 1 एम एल सॉल्यूशन में कितना हो जाएगा, 16.9 बाई हंड्रेड। तो 50 एम एल में कितना हो जाएगा, जस्ट इसका हाफ हो जाएगा, 16.9 बाई हंड्रेड इंटू फिफ्टी, तो 16.9 बाई टू। ठीक है, तो ये वैल्यू हो जाएगी हमारे पास 8.45 ग्राम। इसी तरह से ये हमारा क्या है, ए जी एन ओ थ्री है। अब अपन एन ए सी एल की बात करें तो एन ए सी एल में हमारे पास क्या है, 5.8% एन ए सी एल हमारे पास है। तो ये क्या हो जाएगा, 100 एम एल सॉल्यूशन में कितना है, 5.8 ग्राम एन ए सी एल है। तो 50 एम एल सॉल्यूशन में कितना होगा, 5.8 by two which is 2.9 gram N A C L. और अपन अब इसकी रिएक्शन कराएंगे कि हमारे पास ए जी एन ओ थ्री के एन ए सी एल के साथ में आप रिएक्शन कराइए। A G N O three react कर रहा है एन ए सी एल के साथ, तो ए जी सी एल हमारे पास प्रेसिपिटेट आउट हो जाएगा और सोडियम नाइट्रेट लीव आउट हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें हमारे पास जो वेट दिया हुआ है वो 8.45 ग्राम है और यहाँ पर 2.9 ग्राम है। इनके मोल्स निकालने के लिए अपन क्या करेंगे, मोलर मास से डिवाइड कर देंगे। ए जी एन ओ थ्री का जो मोलर मास होता है वो होता है 170 ग्राम। इसी तरह से एन ए सी एल का मोलर मास जो होता है वो होता है 58.5 ग्राम। तो अपन मोलर मास निकालना चाहे तो यहाँ पर इसको डिवाइड कर देंगे 170 से और यहाँ पर इसको भी डिवाइड कर देंगे 58.5 से। अब यहाँ पर अपने पास जो मोल्स है वो 0.049 मोल्स है, यहाँ पर भी 0.049 मोल्स है। तो यहाँ पर मोल रेशियो और Stoichiometric रेशियो सेम है, तो सारा का सारा कंज्यूम हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, आफ्टर रिएक्शन ये भी जीरो हो जाएगा। अब ए जी सी एल भी हमारे पास कितना मिलेगा, 0.049 मिल जाएगा और एन ए एन ओ थ्री भी 0.049 मिल जाएगा। ठीक है, तो अपने को यहाँ पर क्या पूछा गया है कि what is the mass of the precipitate formed, यानी ए जी सी एल जो प्रेसिपिटेट बन रहा है उसका मास चाहिए। तो हमारे पास मास क्या हो जाएगा, mass of A G C L, moles हमारे पास आ चुके हैं 0.049 multiplied by molar mass of A G C L. तो हमारे पास 0.049 molar mass of A G C L जो होता है वो होता है 143.3। तो ये वैल्यू हमारे पास कैलकुलेट करने पे जो आएगी वो आ जाएगी 7.02 ग्राम। तो हमारा कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 135, the mass of calcium carbonate required to react completely with 20 M L of 1 molar H C L as per the reaction. हमारे पास यहाँ पर यदि HCl के दो मोल यदि अपन लेते हैं तो कैल्शियम कार्बोनेट के कितने मोल रिक्वायर्ड होंगे, वन मोल रिक्वायर्ड होगा। ठीक है, अब अपने पास 20 मिलीलीटर और वन मोलर HCl से कितने मोल हो जाएंगे, यहाँ पर 2 मिलीमोल HCl अपने पास रिएक्शन कर रहा है। तो यहाँ पर यदि 2 मिलीमोल्स HCl लेते हैं तो इसके लिए रिक्वायर्ड कितने मिलीमोल होंगे, 1 मिलीमोल कैल्शियम कार्बोनेट के रिक्वायर्ड होंगे। तो हमारे पास mass of CaCO3 calcium carbonate जो होगा वो कितना हो जाएगा, मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो 1 मिलीमोल को, तो हमारे पास यहाँ पर कितनी वैल्यू हो जाएगी ये, सॉरी यहाँ पर अपन ने एक मिस्टेक कर दिया, यहाँ पे 20 मिलीमोल होगा, तो 20 मिलीमोल के रेस्पेक्ट में ये 10 मिलीमोल है, तो यहाँ पर भी अपन 10 कर देते हैं। ठीक है, तो इसको आप करेंगे तो ये वैल्यू हमारे पास आएगी ten to the power minus two, और इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा 1 ग्राम। तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 136, which one of the following has maximum number of molecules. तो हमारे पास 16 ग्राम ऑक्सीजन यदि अपन बोलें तो यहाँ पर मोल्स कितने होंगे, नंबर ऑफ मोल्स 16 में डिवाइड करेंगे मोलर मास O2 का यानी 32, तो यानी वन बाई टू मोल हमारे पास हो जाएंगे, यानी हमारे पास one by two N A molecules of O two यहाँ पर प्रेजेंट है। इसी तरह से यहाँ पे 16 ग्राम एन ओ टू की बात करें तो इसका मोलर मास अपन निकालते हैं तो ये कितना हो जाएगा, नाइट्रोजन का 14, ऑक्सीजन का 32 हो जाएगा, तो ये हमारे पास कितना होगा, ये हो जाएगा 46। तो यदि अपन मोल्स निकालना चाहे तो 16 डिवाइडेड बाई 46 करने पे ये वैल्यू भी हमारे पास क्या आएगी, इससे स्मॉलर ही आएगी। 4 ग्राम नाइट्रोजन में मोल्स निकालना चाहे तो हमारे पास कितना होगा, 4 डिवाइडेड बाई नाइट्रोजन का हमारे पास 28 हो जाएगा, यानी ये वन बाई फोर्टीन, तो वन बाई टू मोल से तो कम ही है। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पर 2 ग्राम हाइड्रोजन की बात करें तो यहाँ पर मोल्स हमारे पास कितना होगा, 2 ग्राम डिवाइडेड बाई एच टू का मोलिकुलर मास 2 हो जाएगा, तो यहाँ पर 1 मोल हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से 32 ग्राम हमारे पास यदि अपन नाइट्रोजन ले लेते हैं तो कितने मोल्स होंगे, तो 32 ग्राम नाइट्रोजन, 32 ग्राम नाइट्रोजन में 32 डिवाइडेड बाई 28 करेंगे तो ये वैल्यू हमारे पास आएगी 1.14 मोल। तो हमारे पास बाकी सभी ऑप्शंस में देखें तो मोर देन 1 मोल नहीं हो रहे हैं, यहाँ पर 1 मोल हाइड्रोजन का हो रहा था, तो हाईएस्ट मॉलिक्यूल्स जो होंगे वो यहाँ पर होंगे। यहाँ पे 1.14 multiplied by N A molecules of एन टू होंगे। तो ऑप्शन ई हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 137। 137 में हमारे पास क्या है, a mixture of gaseous contains hydrogen and oxygen in the ratio of one is to four, जहाँ पर ये रेशियो जो है वो वेट बाई वेट है। What is the molar ratio of the two gases in the mixture. तो हमारे पास लेट से 100 ग्राम सैंपल है, इस 100 ग्राम सैंपल में जो हाइड्रोजन है वो हमारे पास 1 ग्राम है और ऑक्सीजन जो है वो 4 ग्राम है according to weight by weight. तो हमारे पास मोल्स ऑफ हाइड्रोजन देखें, मोल्स ऑफ हाइड्रोजन हमारे पास हो जाएगा वन बाई टू। इसी तरह से आप मोल्स ऑफ ऑक्सीजन देखें तो हमारे पास 4 ग्राम में ओ टू का मोलर मास डिवाइड किया आपने तो ये हो जाएगा वन बाई एट। अब इसका भी आप मोलर रेशियो निकालना चाहे, मोलर रेशियो, तो ये हो जाएगा one by two one by eight, तो ये वैल्यू हमारे पास आ जाएगी फोर इस टू वन। तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 138। Suppose the element X and Y combine to form two compounds XY2 and X3Y2 when 0.1 mole of XY2 is 10 gram and 0.05 mole of X3Y2 is 9 gram. Atomic weights of X and Y is, तो हमारे पास let atomic weight of capital X is small x और capital Y is small y। तो हमारे पास four X Y two number of moles जो होंगे वो हो जाएगा हमारे पास weight W divided by molecular weight. तो वेट हमारे पास कितना, यहाँ पर देखें तो 0.1 मोल एक्स वाई टू है, तो मोल्स हमारे पास दिए हुए हैं, वेट हमारे पास 10 ग्राम दिया हुआ है, मॉलिक्यूलर वेट अपन निकालना चाहें एक्स वाई टू का, तो एक्स का मास हमारे पास मोलर मास जो अपन एटॉमिक वेट अपन बोल रहे हैं वो एक्स है, प्लस यहाँ पर टू वाई हो जाएगा। एक इक्वेशन तो हमारे पास ये हो गई। इसी तरह से आप four X three Y two ले लें, उसमें नंबर ऑफ मोल्स सॉल्व करें, नंबर ऑफ मोल्स यानी weight divided by molecular weight. अब हमारे पास यहाँ पर 0.05 मोल दिए हुए हैं, उसका वेट 9 ग्राम है और मा यहाँ पर मोलर वेट कितना हो जाएगा three x plus two Y. अब दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, इन दोनों इक्वेशन को आप सॉल्व कर लेंगे। On solving equation 1 and 2, x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी 40 और y की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 30। तो x और y हमें पूछा गया 40 और 30, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट है 139, the correct order of the stoichiometry of AgCl formed when AgNO3 in excess is treated with the complexes. अब हमारे पास यहाँ पर देखिए इन कॉम्प्लेक्सेस में कॉपर जो है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में और यहाँ पर इसके सराउंडिंग में सिक्स लिगेंड्स होना जरूरी है। तो आप कॉम्प्लेक्स बनाइए। सबसे पहले आप जो कॉम्प्लेक्स बनाएंगे वो हमारा बनेगा सी ओ एन एच थ्री का होल सिक्स, ठीक है, और सी एल थ्री हमारे पास बाहर रह जाएगा। यहाँ पर सिक्स लिगेंड्स हो गए। सिमिलरली यहाँ पर सेकंड लेंगे तो सी ओ एन एच थ्री का होल फाइव, यहाँ पर पाँच ही अमोनिया है तो यहाँ पर एक क्लोरीन इनसाइड रह जाएगा और दो क्लोरीन बाहर रह जाएंगे। फिर हमारे पास यहाँ पर देखें तो सी ओ एन एच थ्री का होल फोर, दो क्लोरीन आपको अंदर रखने पड़ेंगे और एक क्लोरीन बाहर हो जाएगा। अब इनकी रिएक्शन आप ए जी एन ओ थ्री के साथ में कराएंगे तो जब यहाँ पर केवल जो बाहर वाले क्लोरीन है एटम्स वही ए जी एन ओ थ्री के साथ ए जी सी एल का प्रेसिपिटेट बनाएंगे। तो यहाँ पे थ्री मोल्स ए जी सी एल मिलेगा। यहाँ पर ए जी एन ओ थ्री के साथ में आप रिएक्शन कराएंगे तो हमें टू ए जी सी एल मिलेगा और यहाँ पर एक ही Atom अपने पास बाहर है क्लोरीन का, तो यहाँ पर केवल वन मोल ए जी सी एल का मिलेगा। तो अपने को थ्री टू वन ऐसा कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है, ऐसा ऑप्शन बी में दिया हुआ है, तो करेक्ट आंसर हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट है वन फोर्टी। वन फोर्टी में क्या पूछा गया है, a mixture of 2.3 gram formic acid and 4.5 gram oxalic acid is treated with concentrate H two S O four. The evolved gaseous mixture is passed through K O H plates. Weight in gram of the remaining product in S T P will be. तो हमारे पास जो कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर होता है वो एक डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, यानी अपने पास एच टू ओ मॉलिक्यूल को रिमूव करेगा, ठीक है। तो हमारे पास यदि फॉर्मिक एसिड अपन ले लें और फॉर्मिक एसिड के आपने कंसंट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ में रिएक्शन कराई तो ये डिहाइड्रेशन करेगा, यानी एच टू को रिमूव करेगा। तो एच टू को रिमूव करेगा तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, सी ओ प्लस एच टू बन जाएगा। अब यहाँ पर जो फॉर्मिक एसिड का मास दिया गया था वो 2.3 ग्राम दिया हुआ था, तो ये यदि यहाँ पर मोल्स निकालें तो 2.3 ग्राम में आप डिवाइड करेंगे फॉर्मिक एसिड के मोलर मास से, तो यहाँ पर इसका जो मोलर मास होता है वो होता है 46 ग्राम। तो यहाँ पर इसको 46 करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन बाई ट्वेंटी मोल हो जाएगा। तो ये वन बाई ट्वेंटी मोल यदि कुछ टाइम बाद में जीरो हो जाते हैं तो यहाँ पर सी ओ गैस कितना मिलेगा, वन बाई ट्वेंटी मोल, और एच टू ओ भी हमारे पास वन बाई ट्वेंटी मोल मिल जाएगा, ठीक है। इसी तरह से आप ऑक्सैलिक एसिड ले लें, H two C two O four, ये कंसनट्रेट एच टू एस ओ फोर के साथ में रिएक्शन करेगा तो डिहाइड्रेशन होगा। अब यहाँ पर जब डिहाइड्रेशन होगा तो ये कैसे होगा, जैसे सी डबल ओ एच है, यहाँ पर सी डबल ओ एच है, तो ये एच टू यहाँ से निकल जाएगा, एक सी ओ टू बनेगा और एक कार्बन मोनोऑक्साइड बन जाएगा। तो carbon monoxide C O two plus H two, यहाँ पर अपन नंबर ऑफ मोल्स निकालें तो हमारे पास 4.5 ग्राम दिया हुआ है और H two C two O four का हमारे पास मोलर मास 90 ग्राम होता है, तो ये भी वन बाई ट्वेंटी मोल हो जाएगा।
कुछ टाइम बाद में ये जीरो हो गया, तो हमारे पास सारे के सारे भी वन बाई ट्वेंटी मोल ही अपने को मिल जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर जो एच टू ओ बना है अपने पास, ये तो एब्जॉर्ब हो जाएगा किससे, डिहाइड्रेटिंग एजेंट से। तो यहाँ पर जो एच टू ओ के मोल्स है, H two is absorbed by concentrate H two S O four. ठीक है, और इसके बाद में हमारे पास रिमेनिंग कौन सा बचा, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। बट जो मिक्सचर था सी ओ और सी ओ टू का, उसे अपन के ओ एच प्लेट से पास करा रहे हैं, और के ओ एच हमारे पास क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को। तो रिमेनिंग जो भी कार्बन डाइऑक्साइड थी उसको के ओ एच एब्जॉर्ब कर लेगा। तो आफ्टर के ओ एच के बाद पास अपन करा रहे हैं, तो रिमेनिंग क्या बचेगा वहाँ पर, रिमेनिंग ओनली कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि अनएब्जॉर्ब्ड है। तो हमारे पास remaining only carbon dioxide, sorry carbon monoxide, carbon monoxide के टोटल मोल्स यहाँ पर देखें तो यहाँ पर वन बाई ट्वेंटी मोल्स है और यहाँ पर भी अपने पास वन बाई ट्वेंटी मोल्स है। तो ये टोटल हमारे पास कितने हो जाएंगे, वन बाई टेन मोल्स हो जाएंगे। तो हमारे पास मास ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड जो होगा वो हो जाएगा moles multiplied by molar mass. तो यहाँ पर नंबर ऑफ मोल्स है one by ten, molar mass हमारे पास ट्वेंटी एट कार्बन मोनोऑक्साइड का, तो कैलकुलेट करने पे ये वैल्यू आ जाएगी टू पॉइंट एट ग्राम। तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है one forty one, in which case is the number of molecules of water is maximum. तो हमारे पास सबसे पहला ऑप्शन है eighteen M L. Eighteen M L water का मतलब क्या है कि अपन इसका मास निकालना चाहे तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी से आप क्या करेंगे, एटीन मिलीलीटर को अपन डेंसिटी जो कि वाटर की वन ग्राम पर एम एल होती है इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन ग्राम हमारे पास एच टू हो जाएगा। और इसी में अपन नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे तो हमारे पास mass divided by molar mass of H two, तो ये टोटल वन मोल हो जाएगा। वन मोल का मतलब क्या है कि N A molecules of H two O. ठीक है, तो यहाँ पर एन ए मॉलिक्यूल्स हो जाएंगे। इसी तरह से आप जीरो पॉइंट वन एट ग्राम में बोलेंगे तो एटीन ग्राम के रेस्पेक्ट में तो यहाँ पर कम ही होंगे। इसमें zero point zero zero two two four litre of water vapours at one A T M and two seventy three kelvin. तो यहाँ पर भी अपन मोल्स निकालना चाहें तो मोल्स हमारे पास zero point zero zero two two four को अपन डिवाइड करेंगे किससे, ट्वेंटी टू पॉइंट फोर लीटर से डिवाइड करेंगे। तो हमारे पास फर्दर सॉल्व करेंगे twenty two point four minus ten to the power minus four हो जाएगा यहाँ पर वन टू थ्री फोर पे, और इसको डिवाइड कर दिया तो ये मोल्स कितने आएंगे, ten to the power minus four mole H two O है।
तो यहाँ पर भी हमारे पास ten to the power minus four N A molecules of H two होगा। इसी तरह से यहाँ पे डी ऑप्शन में भी यही चीज़ हो जाएगी। तो सबसे ज़्यादा जो एच टू मॉलिक्यूल्स होंगे वो वन मोल केवल ऑप्शन ए में होंगे, तो करेक्ट आंसर हमारा ए हो जाएगा। नेक्स्ट है one forty two, for the redox reaction the correct coefficient of the reactants for the balanced equation are. तो हमें बैलेंसिंग करनी पड़ेगी। अब बैलेंसिंग में देखें आप, एसिडिक मीडियम में M N O four minus जो है वो किसमें कन्वर्ट हो रहा है, एम एन टू प्लस में कन्वर्ट हो रहा है। अब अपन ऑक्सीजन को बैलेंस करें तो यहाँ पर हमारे पास ऑक्सीजन बैलेंस होगी फोर एच टू ओ को, इसके साथ ही हमारे पास यहाँ पर एट एच प्लस हो जाएंगे। अब चार्ज अपन बैलेंस करें तो माइनस वन प्लस एट ये हो जाएगा प्लस सेवन, यहाँ पर हमारे पास प्लस टू, दोनों तरफ चार्ज सेम करने बैलेंस करने के लिए यहाँ पर फाइव इलेक्ट्रॉन ऐड कर देंगे। ठीक है, इसी तरह से आप बैलेंस करें किसको, C two O four two minus को किस में कन्वर्ट करेंगे, सी ओ टू में कन्वर्ट कर रहे हैं। सबसे पहले कार्बन बैलेंस कर लेते हैं, तो कार्बन बैलेंस हो गए तो यहाँ पे टू कार्बन हो गए, ऑक्सीजन भी यहाँ पर बैलेंस हो चुके हैं। अब यहाँ पर सिर्फ चार्ज बैलेंस करना है, यहाँ पे माइनस टू चार्ज है और यहाँ पे जीरो चार्ज है, तो इस पर प्लस टू इलेक्ट्रॉन अपन कर देंगे। अब दोनों तरफ रिएक्शन को कैंसिल आउट करना है टू इलेक्ट्रॉन्स को, तो इस रिएक्शन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, इस रिएक्शन को आप टू से मल्टीप्लाई करेंगे, और मल्टीप्लाई करने के बाद हमारे पास क्या आ रहा है, यहाँ पर हमारे पास two M N O four minus plus sixteen H plus plus ten electron convert हो रहा है किसमें, टू एम एन टू प्लस में, और यहाँ पर एट एच टू ओ में। इसी के साथ five oxalate C two O four two minus convert हो रहा है किसमें, टेन सी ओ टू में, और यहाँ पर टेन इलेक्ट्रॉन में। ठीक है, तो हमारा यहाँ पर देखें तो two M N O four minus plus five C two O four two minus plus sixteen H plus convert हो रहा है किसमें, two M N two plus plus ten C O two plus eight H two. और अपने को यहीं पे क्या पूछा गया, M N O four minus का कोफिशिएंट, तो ये टू है, C two O four two minus का फाइव है और एच प्लस का है सिक्सटीन, तो टू फाइव सिक्सटीन अपने को कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है, यहाँ पर ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है one forty three, the number of moles of hydrogen molecule required to produce twenty moles of ammonia through Haber process. तो हेबर प्रोसेस में जो रिएक्शन होती है वो होती है N two plus three H two form करता है टू मोल्स ऑफ अमोनिया। तो हमारे पास अमोनिया जो मिल रहा है वो ट्वेंटी मोल्स मिल रहा है। ठीक है, तो इसके लिए अपने को हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स कितने रिक्वायर्ड है कि यदि आपको थ्री मोल एच टू है आपके पास तो यहाँ पे टू मोल अमोनिया अपने को मिल रहा है। तो टू मोल अमोनिया मिल रहा है जब अपन थ्री मोल एच टू यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर यदि वन मोल अमोनिया अपन ऑब्टेन करेंगे तो उसके लिए अपने को कितना मोल हाइड्रोजन रिक्वायर्ड है, three by two mole H two required है। और यहाँ पर अपने को कितना दिया हुआ है, ट्वेंटी मोल अमोनिया प्रोड्यूस हो रहा है, तो उसके रेस्पेक्ट में अपने को कितना मोल एच टू रिक्वायर्ड होगा, वो होगा थर्टी मोल एच टू, जो कि ऑप्शन डी से मैच कर रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है 144, which of the following reactions are disproportionation reaction. Disproportionation reaction से क्या मतलब है कि आप उनका एक ही कंपाउंड का ऑक्सीडेशन भी कर रहे हैं और रिडक्शन भी कर रहे हैं। जैसे कि सी यू प्लस किस में कन्वर्ट हो रहा है, सी यू प्लस टू में और सी यू जीरो में, यानी ये प्लस वन से प्लस टू में भी जा रहा है, यानी ऑक्सीडेशन हो रहा है, और प्लस वन से जीरो में भी जा रहा है, यानी रिडक्शन भी हो रहा है। तो सेम ही एलिमेंट का ऑक्सीडेशन रिडक्शन हो रहा है, तो ये डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन हो जाएगी। सिमिलरली यहाँ पर M N O four two minus में देखते हैं तो हमारे पास M N O four two minus में मैग्नीज की ऑक्सीडेशन स्टेट अपन देखें तो X plus four into minus two equal to minus two हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी माइनस टू प्लस एट, यानी ये प्लस सिक्स हो जाएगी। ये कन्वर्ट किस में हो रहा है, ये कन्वर्ट हो रहा है अपने पास M N O four minus और एम एन ओ टू में। अब यहाँ पर मैग्नीज के ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस सेवन है और यहाँ पर मैग्नीज के ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस फोर है, तो प्लस सिक्स से प्लस सेवन में तो ऑक्सीडेशन होगा और प्लस सिक्स से प्लस फोर में यदि अपन जाते हैं तो हमारे पास क्या होगा, रिडक्शन होगा। तो ये भी एक डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है। बट सी ऑप्शन में देखें तो सी ऑप्शन में हमारे पास M N O four minus convert हो रहा है किसमें, M N O four two minus plus M N O two में। तो यहाँ पर ये प्लस सेवन से किस में कन्वर्ट हो रहा है, प्लस सिक्स में और प्लस फोर में। तो केवल यहाँ पर क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन नंबर में कमी हो रही है, तो रिडक्शन ही हो रहा है। सिमिलरली यहाँ पर अपन देखें तो एम एन प्लस सेवन में था, प्लस सेवन प्लस टू और यहाँ पर प्लस फोर, तो यहाँ पर भी हमारे पास डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन नहीं हो रही है। तो केवल ऑप्शन ए और बी में ही हमारे पास डिस्प्रपोर्शनेशन रिएक्शन होगी, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।